में प्रियांका इस डिस्क्राइबिंग दा बलड को एगुलेशन बलड को एगुलेशन क्या होते है जब भी बलड बलड वैसल से सेड आउट होता है किसी इंजरी की वज़े से या फिर हम टेस्ट करने के लिए बलड को किसी कंटेनर में कलेक्ट करते हैं तो थोड़ी देर ब मास में चेंज हो जाता है यानिकी जएसे जली होती है चेंज हो जाता है, उसको हम coagulation बोलते हैं यानि कि जो यहां पर blood का fluid है, वो किसमें change हो जाता है, वहाँ पर gel में यानि कि Lil quilote में, उसको हम blood sharudation बोलते हैं, अब blood emotion के लिए कुछ factor होते हैं, उनको हम clotting factor बोलते हैं, the process of coagulation involve a steped wise process, यानि कि जो यहां पर coagulation की process होती है उसमें step wise process होती है जिसके अंदर वहां पर कुछ substance जैसे protein, calcium यह सब होते हैं वो clothing factors वो सब इसके अंदर अपना-पना role play करते हैं और यहां पर clot form करवाते हैं जो यहां पर blood clotting factors होते हैं वो 13 इन numbers होते हैं जिनको हम हमेशा roman language में ही sow करते हैं इनको हम common language में sow नहीं कर सकते हैं इनको हम सिरफ roman language में ही sow करना होता है ठीक है roman language में हम blood clotting factors को sow करते हैं हमारे पास total कितने होते हैं clotting factors 13 उसके बाद इसके एक short trick है इनको याद कैसे करेंगे हम क्योंकि यह हमें क्या step wise याद करने हैं सिरियल wise याद करने हमें इनको आगे पीछे नहीं कर सकते हमें इनको सिरफ सिरियल wise ही याद करना होगा इसके लिए मैंने आपको एक short trick दे रखी है जैसे क्या for proper treatment of cancer please arrive soon at चंदर सेखर आजाद hospital फरीदाबाद यानि कि कोई patient है जैसे cancer का कोई patient है यहाँ पे मैं आपको सिरफ एक trick बता रही हूँ यह factors नहीं है यहाँ पे यह सिरफ एक trick है जिसके दोरा आप इनको याद कर सकते हो जैसे कोई patient है वो cancer का patient है अब उसे अपना treatment लेना है ठीक है उसे चाहिए कि हाँ मुझे अपना पूरा treatment करवाना तो उसे हम कहेंगे कि आपको अगर cancer का proper treatment लेना है आपको जल्दी ही चंदर सेखर आजाद hospital जो कि फरीदाबाद में वहाँ पहुंचना होगा तो इसके लिए treatment आप ले सकते हो तो यहाँ पर trick क्या बनी for proper treatment of cancer please arrive soon at चंदर सेकर आजाद hospital फ्रीदाबाद यहाँ पर एक trick है इसको हम याद कर लेंगे तो इनके जो first letter है जैसे 4 से F, proper से P यानि कि इस तरह के जो यहाँ पर first letter है उनको हम वहाँ से ले लेंगे और इनके नाम पर इनके जो first reporting factors हैं उनको याद रख सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर हमारे पास factor कितने हैं 1 to 13 जिनको हम रोमन लेंगेज में ही सो करते हैं जो factor 12, 8, 9 and 10 है यही parents से form होते हैं और यह mast cell से secret होते हैं ठीक है यहाँ पर मैंने आपको एक और trick बता रखी है second trick अगर आप भाई चांस वो वाली trick भूल जाते हो या फिर याद नहीं रहती है तो आप क्या करोगी यहाँ पर मैंने एक और trick आपको दे रखी है यहाँ पर second trick क्या है fit pant tight color लगा के निकला scent और चस्मा सामने आ गया पापा हो गया fail ठीक है यानि कि कोई एक लड़का है जैसे अपने personality को improve करने के लिए अपने आपको वाँ पे improve दिखाने के लिए लेकिन उसकी घर पे इतनी personality है नहीं लेकिन अपने दोस्तों में जाके या फिर लड़कियों के सामने वो अपने personality को वहाँ पे बढ़ा चड़ा के दिखाना चाते हैं ठीक है तो लड़के क्या करते हैं फिर वहाँ पे बिल्कुल tight fit pant पहन के और color लगा के चस्मा लगा के वो बाहर निकलते हैं ठीक है और उनके parents को पता नहीं है कि हमारा लड़का ऐसे से बाहर निकला व और फिर किसी लड़की के चकर में ऐसे ऐसे आया है ठीक है और वो अपने दोस्तों के सामने पहुंच भी जाता तो अगर उसका सामने से उसका पापा आ जाता है ठीक है सामने से उसका पापा आ जाता है ठीक है तो यहाँ पे हम second trick क्या बता सकते हैं fit pant tight color लगा के निकला scent औ और चस्मा भी लगाया है और उसके साथ में उसके pant fit है color भी टाइट किये है उसने और आगे से उसका पापा आ जाता तो वह फेल हो जाता जो भी वह वहाँ पे activities करना चाहता है तो इससे हमारी trick क्या बनते है fit pant tight color लगा के निकला scent और चस्मा ठीक है देखो उसने क्या किया fit fit pant पहने है और tight color कर लिए अपने ठीक है यानिक अपने color colors को उसने अच्छे से खड़े कर लिए ठीक है tight कर लिए उन्होंने और उसने क्या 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 लगाया है वहाँ पे scent और चस्मा और सामने से कौन आ गया उसका पापा ठीक है पापा आने से जो भी वह एक्टिविटेज करना चाहता था वह वहाँ पे फेल हो जाता है तो इस तरीके से हमारी पास यहाँ पे second trick भी बन जाती है फीट पेंट टाइट कोलर लगा के निकला scent और चस्मा सामने आ गया पापा हो गया फेल ठीक है यह ट्रिक भी हम यहाँ पे याद कर सकते हैं पहले वाली trick मैंने आपको बताई है वो क्या है फोर प्रोपर ट्रीटमेंट ओफ कैंसर प्लेज अराइव सुन एट चंदर सेकर आजाल होस्पिटल फरीदाबाद यहाँ पे हमने जो यह ट्रिक की हैं यह हमें सीरिल वाइज ही करने होंगे ताभी हम इन जो फेक्टर्स हैं हमारे पास बलड क्लोटिंग फेक्टर्स हैं उ फेक्टर्स हैं जिनको हमने रोमन लेंग्वेज में सो कर रखा है जो हमारे पास फेक्टर्स होता है उसकी सिर्फ हमारे पास रोमन लेंग्वेज ही होते लेकिन वह फेक्टर हमारे पास नहीं होता ठीक है वह एक्जिस्ट नहीं हुआ है अब तक तो अब चलते हैं हम हमारे ट्रिक वाई जगर हम करते हैं जैसे हमारा पास second ट्रिक है यहाँ पर हमने इसका first letter ही लेना है जैसे यहाँ पर first letters है इन first letters को ही हमने याद रखना है और इनके according ही हम इन factors को याद रख सकते हैं जैसे हमारा first हमारा blood clotting factor वो क्या ऐसे फाइबरीनो जन सेकंड प्रोत्रोंबी दिएपी एफवसे फाइबरीनो जन पी से प्रोत्रोंबीन ठीका उसके बाद टाइट में थ्रॉमबॉप्लाश्टिस्टिन फॉर्थ कैलसیम इफ़् सेट हमारे एक्जिस्ट नहीं हुआ है नंगे गदा तो उसके बाद जो हमारा 9th factor है वो है Christmas factor, 10th saturated power factor, उसके बाद 11th है वो है anti-hemophilic factor या फिर इसको हम plasma thromboplastin factor भी बोल सकते हैं हमारा 12th factor है Hegman factor और 13 हमारा fibrin stabilizing factor इस तरीके से हमने ये सबी factors को याद रखना है ये serial wise ही होने चाहिए इनको हम proper step yg करते हैं और step yg इनके process होती है इसलिए हम इनको step yg करने चाहिए जैसे क्या हमारा पास हम पूछ लेते हैं कि factor 7th कौन सा है factor 7th तो यहाँ पे देखो 1,2,3,4,5,6,7 7 में क्या S सुन सुनागे यहाँ पे इस ट्रिक में ठीक है सुन से हम क्या लेंगे S ठीक है और S से हमारा factor क्या था 7th? Stable factor ठीक है तो यहाँ पे हम देखेंगे तो 7th क्या है? Stable factor S से क्या अबना stable और इस तरीके से अगर हम second trick में देखते हैं तो वहाँ पे भी क्या हमारा पास 7th पे 7th नमबर पे क्या है? सेंट तो सेंट से भी हमने S ले लिए यहाँ से तो हमारा पास 7th क्या है? हमारा पास stable factor इस तरीके से हमें इन ट्रिक के दुबारा हम अपने factors को याद रख सकते हैं जो कि blood clotting factors हैं और blood clot में यह help करते हैं इनके बिना blood clotting नहीं होती यहाँ पास भी